नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल में दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा एक एसा गयलो नुस्का जिसके यूज से आप सिर्फ 15 दिनों में 10 किलों तक वजन कम कर सकते हैं आपके शरीर में जम्मा एक्स्टा फेट को गला कर बाहर निकालने के लिए एक बहतरी नुस्का है इस वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप स्लिम और फिट बन सकते हैं शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और पास में दीगे बेला आइकुन को दबाईए ताकि आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख सकें दोस्तो इस नुस्के में हम जीरा यूज करेंगे जीरे को हम दो तरीके से यूज करेंगे पहला हम इससे एक ड्रिंक तयार करेंगे जिसका हमें सुबह खाली पेट सेवन करना है और दूसरा जीरे के पाउडर और दही का दिन में दो बार हमें सेवन करना है अगर आप इस और मेरी बताई गई कुछ टिप्स को फोलो करेंगे तो डेफिनेटली आप अपने शरीर से 10 किलो तक वजन सिर्फ 15 दिनों में कम कर सकते हैं दोस्तों कई लोग वजन कम करने के लिए डाइटिंग करते हैं तरह तरह की दवायों का सेवन करते हैं और कई लोग तो गर्म चीजों का सेवन भी ज्यादा करने लग जाते हैं जिससे कि उनका वजन कम हो पर इन सब से भी ज्यादा इफेक्टिव है ये नुसका और ये नैच्रल भी है इसके यूज से आपके शरीर में किसी भी तरह की कोई कमजूरी नहीं होगी जो की अक्सर डाइटिंग और दवायों से होता है जीरा हमारे वजन को कम करने के साथ साथ हमारे digestive system को भी improve करता है और हमारे खाने को हजम करने में भी बहुत help करता है ये पेट में gas, acidity और खटी डखार जैसी problems को भी खतम करता है जीरा हमारे heart के लिए भी बहुत फाइदे मंद होता है और हमारे blood को भी purify करता है जीरे का सेवन हमारे सहत के लिए बहुत फाइदे मंद होता है दोस्तों आपको सुबर पीने के लिए जो drink बनानी है उसे बनाने के लिए एक चम्मच चीरे को आप आधी glass पानी में डाल कर रात में विगो कर रख लीजे और इसे किसे बर्दन से ढख दीजे सुबर आप इस पानी को दो मिनिट तक boil कर ले और बाद में इस पानी को छान ले सुबर खाली पेट आपको सेवन करना है आप चाहें तो इसे एसे ही पी सकते हैं या इसमें आधा नीमबू का रस या फिर एक चम्मच शेहट डाल कर भी इसका सेवन कर सकते हैं अगर आप नीम्बू का रस इसमें एड़ करेंगे और पीएंगे तो और भी ज्यादा इफेक्टिव होगा दूसरे प्रोसेस में आपको पीसा हुआ जीरा लेना है एक चमबच पीसे हुए जीरे को लगबग चार चमबच दही में हमें मिक्स कर लेना है जीरे का सेवन हमारे शरीर के लिए बहुत पाइदेमन होता है हमें इस तरह से से मिक्स कर लेना है आप दिन में किसी बेवक्त खाना खाने के पहले या उसके बाद आपको इस दही और जीरे के मिश्रन का सेवन करना है अगर आप इस दही का सेवन दिन में दो बार कर सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा नहीं तो आप दिन में एक बार तो इसका सेवन जरूर कीजिए इस नुश्के के यूज से आपको definitely positive result मिलेंगे दोस्तो इसके अलावा कुछ द्यान देने वाली बाते हैं जैसे आपको रोज कम से कम 20-25 मिनिट कोई भी physical exercise जरूर करनी है सुबर शाम खाना खाने के आदा गंटे पहले आप एक ग्लास पानी जरूर पिए आपको पूरे दिन में दो ग्लास घरम पानी का सेवन भी जरूर करना है आप चाहिए तो एक एक ग्लास दो टाइम भी पी सकते हैं खाना खाने के तुरंट बात आप ना सोएं या खाना खाने के बात बेठे नहीं थोड़ा बहुत जरूर गूम फिर लें दोस्तों हो सके उतना ओयली फूड फास्ट फूड जंक फूड भी अवाइड करें दोस्तों मेरे बताए इस नुष्खे और टिप्स को आप फोलो करें आपको कुछ ही दिनों में अपने शरी में बदलाव महसूस होने लग जाएगा तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये मेरी जानकारी पसंदाई हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए इसे और भी लोगों को ताकि वो भी इसका फाइदा उठा सके और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ही तो प्लीज सब सब्सक्राइब कीजिए मेरा वीडियो अंतर देखने के लिए रहने बाद